Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में लेके आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत सुंदर सी एक babysweater. ये देखिए, जो हमने सिक्स मंथ के बेबी के लिए बनाई हुई है। अगर आप इसको न्यू बॉर्न बेबी के लिए बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। मैं सबसे पहले आपको मेजरमेंट दे देती हूँ और सबसे पहले आपको मैं एक चीज़ रिक्वेस्ट करूँगी, प्लीज़ वीडियो को ना बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। फुल डिटेल में इसमें देती हूँ। बाद में काफ़ी व्यूअर्स कमेंट करते हैं कि ये चीज़ कितनी है, वो चीज़ कितनी है, तो मैं इसमें फुल डिटेल आपको बताऊंगी। आप स्किप नहीं करेंगे तो आपको फ़ायदा रहेगा, ठीक है। देखिए, इसकी अगर मैं टोटल लेंथ रखूँ, इस देखूँ इसको तो दस इंच है। अगर आपको न्यूबॉर्न बेबी के लिए बनाना है तो आपको एक तो ये जाली, दो जालियाँ कम करनी पड़ेंगी। इसमें फोर्टीन, चौदह जालियाँ हमने दी हैं, आपको बारह जालियाँ रखनी है और आपको आठ इंच ये तैयार रखना है, ठीक है। चौड़ाई इसकी न्यूबॉर्न बेबी के लिए भी ठीक है, साढ़े सात इंच है। अगर यहाँ पे दो, एक फंदा, दो फंदे यहाँ से, दो फंदे यहाँ, तो ये सात इंच के लगभग होगी। लेकिन हैंडमेड जो बने होते हैं ना, वो इस तरह से स्ट्रेचेबल होते हैं, खींचते बहुत हैं, ठीक है। और बाजू की मैं अगर लेंथ देखूँ तो पाँच इंच है। पाँच इंच को आप एक इंच हटा करके चार इंच तैयार कर सकते हैं न्यू बॉर्न बेबी के लिए, ठीक है। तो ये हो गया सिक्स मंथ और न्यू बॉर्न बेबी के लिए। अगर आपको इससे बड़ा बनाना है तो लास्ट वीडियो बनाऊंगी मैं आपको, जिसमें मैं ये नेक में आपको कितने रखने वो बता दूंगी और जालियां कितनी देनी है आपको वो बता दूंगी। और मेथड सेम रहेगा, तरीका ऐसा ही रहेगा बनाने का, ठीक है। और सबसे पहले जानकारी, जो सभी लोग कंफ्यूज रहते हैं कि ऊन कौन सी आपने यूज की है। देखिए यहाँ पे मैंने वर्धमान की ही ऊन यूज की है, जो इस तरह की आती है। वाइट है ये, वाइट में एक धागा ब्लू कलर का लगा रखा है और इसमें वाइट ये जो चार्मिंग की है, ठीक है। दोनों ही वर्धमान की हैं ये। और इसमें अभी तक हंड्रेड ग्राम लगभग ऊन लग चुकी है, hundred ninety five gram, hundred ही लगा लीजिएगा। अगर हम बटन हटाएंगे तो हो सकता है एट्टी, एट्टी फाइव के आसपास लगाओ, एट्टी फाइव ग्राम, ठीक है। तो आपको हंड्रेड ग्राम सिर्फ अगर स्वेटर बनानी है तो बनाना है। अभी हम इसमें कैप बनाएंगे, सॉक्स बनाएंगे, तो उसका फुल जो वेट होगा वो मैं आपको लास्ट वाली वीडियो में बनाऊंगी। हो सकता है इसकी डैंगरी भी बनाएं हम इसके साथ की पैजामा या कुछ ऐसा बनाएं, तो आप मेरे चैनल पे बने रहिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए अगर आपको ये स्वेटर बनानी है तो। पार्ट नंबर वन अपलोड हो चुका है जिसमें हमने इसका पैटर्न दिया हुआ है। आज हम बना रहे हैं इसका पार्ट नंबर टू, जिसमें हम इसके नेक से लेकर के आर्म होल तक बनाएंगे। पार्ट नंबर थ्री में आर्म होल से आगे को बनाएंगे, फुल डिटेल इसकी देंगे, ठीक है। और इसमें जो कैप सॉक्स बनेगा वो भी part number one two three इस तरह से आता रहेगा, ठीक है। कोई आपको परेशानी है, कहीं पे आपको दिक्कत आ रही, हेल्प चाहिए तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपकी हेल्प ज़रूर करूँगी। और बिगनर्स भी आराम से बना सकते हैं, और जिनको बिल्कुल भी नहीं आता और वो चाहते हैं उनके बच्चे इस तरह की स्वेटर पहने या वो गिफ्ट करना चाहते हैं, तो हम इस तरह की स्वेटरें बना करके ऑर्डर से आप लोगों को दे सकते हैं, ठीक है? कैसे करना है आपको कमेंट करना है, उसके बाद मैं आपको व्हाट्सअप नंबर दूँगी, पूरी डिटेल आपको उसमें मिल जाएगी कि कितने का आपको ये पड़ेगा और कैसे कैसे आप इसको ले सकते हैं, ठीक है? तो चलिए इसको हम बनाना शुरू करते हैं।
तो चलिए फंदे ले लेते हैं। यहाँ पे मैंने फंदे ले लिए हैं फिफ्टी सिक्स, छप्पन फंदे, ठीक है? छप्पन फंदे ले लिए, डबल धागे में लिए हुए हैं और ग्यारह नंबर की नीडल अभी हमने यूज़ की हुई है यहाँ पे। तो पहली रो बना लेंगे इस तरह से पर्ल में, ठीक है? बॉर्डर बना रहे हैं हम गले का, तो पूरी रो बना लेते हैं। इसी तरह से पर्ल में हम बनाएंगे फ्रंट साइड की भी और बैक साइड की भी रो, ठीक है? ये देखिए उल्टा उल्टा बनाएंगे। अगर आपको एक उल्टा एक सीधे वाला पैटर्न देना है तो वो भी दे सकते हैं आप, ठीक है? देखिए रो कंप्लीट करके आ गए हम बैक साइड में। बैक साइड में भी हम इसी तरह से पर्ल में ही बनाएंगे। ये देखिए दूसरी रो है हमारी, पहली रो फ्रंट साइड की थी और दूसरी रो बैक साइड की। तो इसी तरह से ये रो भी कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए लास्ट फंदा हमको हमेशा सीधा बनाना है, ठीक है? धागा पीछे करेंगे और इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे दोनों साइड से जब भी हम रो कंप्लीट करेंगे, ठीक है? तो अब बटन होल भी बना लेते हैं इसमें। बटन पट्टी के लिए हम छः फंदे लेंगे। छः फंदों में से हम बटन होल बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। तीन फंदे लेने के बाद अब हम यहाँ पे जाली देंगे इस तरह से, धागे को नीडल में लपेट लेंगे एक बार और दो फंदों का एक कर लेंगे। तो इस तरह से हम बटन होल बना लेंगे और ये रो कंप्लीट कर लेंगे। फ्रंट रो से ही हम बटन होल बना रहे हैं इसमें। तो चलिए ये रो कंप्लीट कर लेते हैं। उसके बाद आते हैं बैक रो में। बैक रो में अब हमें फंदे बढ़ाने हैं, छः फंदे बढ़ाने हैं टोटल पूरी रो में, ठीक है? थोड़े थोड़े डिस्टेंस में। ये हमने बटन होल बना लिया है। देखिए कैसे बढ़ाएंगे, छः फंदे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इस तरह से बढ़ाएंगे, ठीक है? मतलब पूरी रो में आपको थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस दे करके छः फंदे बढ़ाने हैं। जैसे कि आपको पता है हमारे स्वेटर में पांच पार्ट होते हैं, ठीक है, उस हिसाब से। तो यहाँ पे हमने पहले छः फंदे बटन पट्टी के बिना बढ़ाए ले लेने हैं। मतलब बटन पट्टी में हम कभी भी फंदे नहीं बढ़ाएंगे, ठीक है। बटन पट्टी के बाद दो तीन फंदे बनाने के बाद बढ़ाएंगे।
तो देखिए यहाँ नीचे वाला लूप ले लेंगे और इसको बना लेंगे। और भी तरीके होते हैं फंदे बढ़ाने के, आपको जो तरीका अच्छा लगता हो वैसे बढ़ा लीजिएगा, ठीक है। तो हमने जैसे मैंने बताया आपको पांच पार्ट होते हैं, दो फ्रंट के, दो बाजू के, एक बैक का। तो उसी हिसाब से हम जैसे एक फ्रंट साइड की तरफ बढ़ाएंगे, यहाँ पे हमारा लगभग बाजू आएगा तो एक बाजू की साइड को बढ़ा देंगे। और अब हमारा बैक साइड के फंदे आएंगे, बैक साइड का जो पार्ट बनेगा उसके फंदे आएंगे। तो यहाँ पे हम थोड़े थोड़े डिस्टेंस में दो फंदे बढ़ा देंगे। देखिए एक फंदा नीचे से लूप लेंगे, ये वो लूप छोड़ के जो बना रहे हैं उसको छोड़ के उसके नीचे वाला लूप लेंगे, ठीक है। एक फंदा ये बढ़ा दिया बैक पार्ट में, एक फंदा और बढ़ा लेंगे, एक और फंदा बढ़ा लेंगे हम। बैक पार्ट है ये, देखिए ये लूप छोड़ा, नीचे वाला लूप उठाया और बना लिया। अब हमारे चार फंदे बढ़ गए, एक दो तीन और ये चार, दो फंदे और बढ़ाने, एक दो ऐसे, ठीक है। तो बना लेते हैं थोड़ा सा, जहाँ पे हमारा बाजू लगभग आएगा वहाँ पे हम एक फंदा और बढ़ा लेंगे। ये देखिए लूप, इस लूप को छोड़ के इसके नीचे वाला लूप हमने उठा लिया। अब हम जो हमारा फ्रंट पार्ट होगा वहाँ पे उठाएंगे फंदा एक, छः फंदे हम बॉर्डर के छोड़ के, चार पांच फंदे बचे हैं अभी तो यहाँ पे उठा लेते हैं। देखिए एक तरीका ये भी होता है, इस तरह से उंगली में लपेटा और इस तरह से फंदा बढ़ा लिया। इस तरह से भी आप बढ़ा सकते हैं अगर आपके समझ में नहीं आ रहा है तो, ठीक है। लेकिन मुझे कंफर्टेबल यही लगता है तो मैं यही इसी तरह से बढ़ाती हूँ। तो ये सारा जिसमें हमने फंदे बढ़ाए थे वो रो बैक वाली हमारी कंप्लीट हो गई है। बैक रो में ही हम फंदे बढ़ाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे हमने फ्रंट साइड में देखिए बटन पट्टी के लिए जाली दी थी, ये वाला फंदा है, इसको बना लेंगे सिंपल तरीके से। आपके अगर छोटा बटन है तो आपको बस इतना ही बनाना है इसको। आ, थोड़ा सा मैं इसमें बड़ा बटन लगाऊंगी तो कैसा है, इसको थोड़ा बड़ा बनाऊंगी, ये देखिएगा आप। ये हमारा देखिए एकदम आपका छोटा बटन इसमें आराम से चला जाएगा। थोड़ा सा इसको और बढ़ा लेंगे, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा अगर आपको बट, बड़ा बटन लगाना है तो आपको क्या करना है वो बता देती हूँ। देखिए क्या करेंगे, पहला फंदा हमने ऐसे ही ले लिया, दूसरा फंदा हम उल्टा बनाएंगे और तीसरा फंदा बना लेंगे। और चौथा फंदा जो हमारा ये जाली वाला है ना, आप अगर छोटा बनाना है तो ऐसे बनाइए, बड़ा बनाना है तो बिल्कुल नीचे से आपको लूप ले लेना है, ठीक है। ऐसे करेंगे तो आपका देखिए ये देखिए, ये बटन होल थोड़ा सा बड़ा बन जाएगा, ठीक है। तो दो तरीक़ों से आप बटन लगा सकते हैं। अगर छोटा बटन चाहिए तो आपको ऊपर वाले लूप से ही आपको सिंपल से बना लेना है, ठीक है। तो इसी तरह से हम सारे बटन होल बनाएंगे। तो चलिए बॉर्डर बना लेते हैं। यहाँ पे हमने बॉर्डर कंप्लीट किया है पाँच लाइनों में, ठीक है, मतलब दस रो में। और यहाँ हमारे टोटल फंदे हो गए हैं सिक्सटी टू, बासठ फंदे हो गए हैं। अब हम इसमें डिवाइड करेंगे, जाली देंगे, ठीक है। जाली कैसे देंगे ये देख लीजिए। शुरू के छः फंदे हम उल्टे बनाएंगे। ये हम बटन पट्टी का बॉर्डर बना रहे हैं। छः फंदों का हमने बॉर्डर लिया हुआ है, ठीक है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः। धागा पीछे करेंगे, फ्रंट पार्ट के फंदे बना लेंगे। एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच छः, दो तीन चार पाँच और ये छः। छः फंदे हमने बॉर्डर में बनाए हैं और छः फंदे हमने सिंपल बना लिए। अब एक फंदे में हम जाली दे देंगे धागा आगे करके। दूसरा जब जाली देंगे इस फंदे को हम गिन भी लेंगे, ठीक है। जाली भी देंगे, एक गिनेंगे इसको, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ फंदे, नौ फंदे हो गए। फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदे में जाली देंगे, फिर धागा आगे करेंगे, इस फंदे में हम जाली देंगे और एक गिनेंगे इसको, एक, ठीक है, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह और ये सोलह, सोलह फंदे हमारे बैक पार्ट में आएंगे, ठीक है। तो अब तक हमने दो जाली दे दी है यहाँ पे, ठीक है, दो बार, मतलब चार फंदे बढ़ गए हैं। दो जाली और देनी हमको, धागा आगे करेंगे, इस वाले फंदे में जा, जाली देंगे। देखिए ये जाली वाला फंदा है। फिर जब हम दूसरी बार जाली देंगे ना, इसको हम गिनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ फंदे हमारे बाजू के हो गए। फिर हम एक फंदे में जाली देंगे, फिर धागा आगे करेंगे, फिर गिनेंगे जाली देते हुए, एक दो, तीन, चार, पाँच, छः, ठीक है, छः फंदे हमारे फ्रंट के आ गए हैं। अब हमारे पास छः फंदे बचे हुए हैं, इनको हम बॉर्डर का बनाएंगे उल्टा उल्टा। तो आ गया होगा आपके समझ में। छः फंदे में हमने बॉर्डर दिया है, फिर छः फंदे हमने प्लेन बनाए, फिर जाली दी है, फिर नौ फंदे बनाए हैं प्लेन, फिर जाली दी है, फिर सोलह फंदे बनाए हैं बैक साइड के, फिर जाली दी है, फिर नौ फंदे बनाए हैं बाजू के, फिर जाली दी है, फिर छः फंदे हमने बनाए हैं फ्रंट साइड के, फिर छः फंदों का बॉर्डर दिया है। अब यहाँ से मैं दस नंबर के नीडल लगा लेती हूँ, ठीक है। ग्यारह नंबर के नीडल में हमने बॉर्डर बनाया था, दस नंबर के नीडल में अब हम नीचे को बनाएंगे। अब ये पूरी बैक रो हम पर्ल में बनाएंगे, उल्टा उल्टा बनाएंगे, ठीक है। अगर आपको समझ में नहीं आया कि किस तरह से डिवाइड किया है तो एक दो बार अच्छे से वीडियो देखिएगा आप, आ जाएगा समझ में। बहुत ही सिंपल तरीका है। और फिर भी अगर आपको कोई कंफ्यूजन हो रही तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, ठीक है, मैं आपकी हेल्प करूँगी। बाकी अब हम बैक रो भी कंप्लीट करके आ गए हैं। पहली जाली कंप्लीट हो गई, ये देखिए पहली जाली आ गई हमारी, ठीक है। ये देखिए एक, दो, यहाँ पे तीन, तीसरी जाली और ये चौथी जाली, ठीक है, चार जालियाँ आ गई हैं। अब हम फ्रंट वाली दूसरी रो में आ गए हैं। यहाँ पे हम छः फंदे बॉर्डर के बना लेंगे। ये वाली जाली भी आप अच्छे से देखिएगा। और ये दो रो में जो हमने फर्स्ट रो में और सेकंड रो में जाली दे रहे ना, यही पूरे स्वेटर में हम इसी तरह से जाली देंगे, ठीक है। तो फिर से हम दो फंदे, तीन फंदे, चार फंदे, पाँच फंदे, पाँच फंदे बना लिए हमने और ये छः फंदे, छः फंदे बना लेंगे। इस बार की जाली देखिए, हमको एकदम जो जाली वाला फंदा है ना, इसके अगल बगल आपको होल दिख रहा होगा, ये जाली वाला फंदा है। हमको यहाँ पे जाली नहीं देनी है, हमको इससे एक फंदा पहले जाली देनी है, ठीक है। ये देखिए इस फंदे से पहले जाली आएगी, दूसरी बार की जाली। ये देखिए धागा आगे करेंगे, इसमें हम जाली देंगे और ये जो जाली वाला फंदा है इसको प्लेन बनाएंगे, इसके बाद वाला फंदा भी प्लेन बनाएंगे, तब हम एक जाली और देंगे धागा आगे करके। अब हमको गिनने की ज़रूरत नहीं है, ये देखिए अब हम सिर्फ जाली के पास ही जाली देंगे। अब हमारे फंदे बढ़ते जाएंगे तो हमको गिनने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम इनको बनाते जाएंगे जब तक दूसरी जाली ना आ जाए। लगभग नौ फंदे बनेंगे। ये देखिए यहाँ पे फिर से जाली आ गई, बीच में आपको जाली वाला फंदा दिख रहा होगा, देखिए ये इसके अगल बगल आपको एक एक फंदे दिखते हैं ना, तो आपको यहाँ पे जाली दे देनी है पहले ही, एक फंदा पहले, फिर जाली वाला फंदा, फिर एक फंदा बाद में, फिर जाली।
ठीक है? फिर बैक पार्ट के फंदे बना लेंगे। इसी तरह से हम पूरी स्वेटर में जालियाँ देंगे। तो पूरी स्वेटर तो मैं बता नहीं सकती हूँ, आपको दो बार, तीन बार मैं जाली बनाना बता दूँगी। बाकी आप आगे को अच्छे से बना लीजिए। देखिए, इस जाली को पहले आप ना थोड़े से फंदों में सीखिएगा, ठीक है? तुरंत ही आपको स्वेटर शुरू नहीं कर देनी है, आपको पैटर्न भी सीखना है, जाली भी सीखना है। ये देखिए, यहाँ पे बीच में जाली का फंदा है, उसके अगल बगल एक एक फंदा है, उससे पहले हमको जाली दे देनी है और इस तरह से बनाना है और इधर भी इस साइड हमको जाली देनी है। बहुत आसान है ऐसे बनाना। तो ये लास्ट जाली है हमारी, ये देखिए ये देखिए, मैंने ये गलती की ना, जाली के बगल वाला फंदा भी बना दिया, तो इसको खोल लेंगे। ये बीच वाला फंदा, इसके अगल बगल एक एक फंदा होने से पहले हम जाली डाल देंगे और जाली वाले फंदे को और उसके बगल वाले को प्लेन बनाएंगे, फिर जाली देंगे, ठीक है। इस तरह से बनाएंगे हम। बहुत धीरे धीरे बनाइएगा, आराम से बनाइएगा। एक बार जाली सीख लीजिए, उसके बाद आप बनाइएगा। तो यहाँ पे छः फंदे हैं हमारे, इनको हम बॉर्डर के लिए पर्ल में बना लेते हैं उल्टा उल्टा। अगर आपको बॉर्डर के लिए कोई और डिज़ाइन देना है तो वो भी दे सकते हैं आप। लास्ट फंदे को सीधा बना लेंगे, ठीक है। ये हमारी दो जाली हो गई। देखिए, एक बार हम एक फंदे के अगल बगल जाली देंगे, एक बार हम एक फंदे से एक फंदा पहले जाली देंगे, ठीक है। तो तीन फंदे हो जाएंगे बीच में। बैक रो हमारी पूरी पर्ल में आएगी, जिसे हम कंप्लीट कर लेते हैं फटाफट। तो देखिए, बैक रो कंप्लीट करके आ गए हम फ्रंट रो में और दो जालियां हमारी कंप्लीट होगी। ये जाली इस तरह से आएगी। अब यही दो जालियों को हमको बार बार रिपीट करना है। जैसे हम अब कौन सी जाली देंगे, जैसे हमने फर्स्ट रो में जाली दी थी, ठीक है। छः फंदे हमने बॉर्डर के बना लेने हैं पर्ल में, और हमको बटन होल का भी ध्यान रखना है, ठीक है। बराबर डिस्टेंस में बटन होल भी बनाने हैं। अब हमको फंदे गिनने की ज़रूरत नहीं है, बस जाली के पास चले जाएंगे हम सीधा बनाते हुए। ये देखिए, हमको जाली वाली जो फली दिख रही है ना, एकदम बीच वाली, ये वाली, यहाँ तक ले जाना है, ठीक है। इस तरह से हमारे जालियाँ आती रहेंगी, एक इधर एक इधर। तो देखिए, दो फंदे बना लिए, एकदम बीच में आ गए हम जाली वाली फली के पास। यहीं पे हम जाली देंगे अब, जैसे हमने फर्स्ट, ये देखिए, ठीक है, जैसे हमने फर्स्ट लाइन में किया था। एक बार हमारे जाली वाले फंदे के अगल-बगल जाली आएगी और दूसरी बार हमारे जाली वाले फंदे के अगल-बगल में एक एक फंदा पहले जाली आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम फिर से उसी फंदे के बगल में जाली देंगे जो हमने जाली वाला फंदा बनाया हुआ है, दोनों साइड।
इसी तरह से हम बनाते हैं। आ गया होगा आपके समझ में, बहुत आसान है। जैसे हमने दो रो में जालियाँ बनाई है उसी दो रो को हम बार-बार रिपीट करते हुए जाएंगे और फंदे हमारे बढ़ते रहे, इसलिए फंदे को गिनने की कोई ज़रूरत नहीं, बस हमको ये देखना है। बस जो हमारा बीच में, सिर्फ बीच में जाली वाला फंदा है उसी के अगल-बगल में हमको तीसरी जाली देनी है। फिर चौथी जाली हमको उसके एक फंदा पहले देनी होगी, फिर पांचवी जाली हमको उसी के अगल-बगल देनी होगी। एक बार उसी के अगल-बगल देनी है, एक बार उसके दो फंदे पहले देनी है, ठीक है। तो जि, जितना भी मुझसे हो सक रहा है वो उसी हिसाब से मैं समझा रही हूँ। बाकी आप एक दो बार ज़रूर वीडियो देख लीजिएगा और थोड़े से फंदे लेकर के प्लीज़ इस जाली को पहले सीख लीजिए, उसी के बाद अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। कहीं पे कोई गलती होती तो उसके लिए आप मुझे बताइएगा ज़रूर। फिर से आ गए जाली के पास, ये देखिए बिल्कुल जाली के वाले वाले फंदे में हम जाली देंगे, उसके ही बराबर में दूसरी जाली भी देंगे। एक बार उसके अगल-बगल जाली देंगे, एक बार एक फंदा छोड़ के जाली देंगे। यही हमको बार-बार दोहराना है। इतनी बार मैं इसलिए मेंशन कर रही हूँ आपको, इतनी बार रिपीट इसलिए बोल रही हूँ कि आप, ये मेन चीज़ है, अगर जाली में आपके क्लीननेस नहीं आई तो स्वेटर अच्छी नहीं लगेगी, ठीक है। धागा आगे करेंगे, इस फंदे में जाली देंगे, फिर धागा आगे करेंगे और जाली देते हुए रो कंप्लीट कर लेंगे। बस अब हम बटन पट्टी के फंदे बना लेते हैं उल्टे, छः फंदे। यहाँ पे हमारी तीन जाली कंप्लीट हो चुकी है, ये देखिए। अब बैक रो बना लेंगे। बैक रो में हमको कुछ भी नहीं करना, सारे सारे फंदे हमको परले में बनाने हैं, सारे फंदे उल्टे उल्टे बनेंगे, ठीक है। तो चलिए ये रो भी कंप्लीट कर लेते हैं बैक वाली, फिर आते हैं फ्रंट रो में। आगे हम चौथी जाली में, ये देखिए यहाँ पे हमारी चौथी जाली शुरू हो गई है। इसको भी मैं थोड़ा सा बता देती हूँ आपको। चौथी जाली हमको सेम दूसरे जाली जब हमने दी थी उसी तरह बनाना है, जब हमने दूसरी जाली दी थी, ठीक है। फंदे गिनने की ज़रूरत नहीं, जहाँ तक जाली है वहाँ तक हम सिंपल बना लेंगे ऐसा। ये देखिए आपको ये बीच वाली जाली की फली दिख रही है ना, ये इसके बगल में हमको एक फंदा रखना है। ये देखिए ये है और इसके बगल में ये फंदा है, ये फंदा है, यहाँ पे हमको जाली दे देनी है। एक फंदा बनाएंगे, जाली वाला फंदा बनाएंगे, उसके बगल वाला फंदा बनाएंगे, फिर जाली देंगे, ठीक है। तो दूसरी बार की जाली हमारी ऐसी होगी, पहले बार की जाली हमारी जाली वाले फंदे के अगल-बगल ही होगी, दूसरे वाली जाली हमको इस तरह से देनी है, ठीक है।
तो इस तरह की जाली ना बहुत सुंदर दिखती है। और नहीं आपको समझ में आ रहा है तो आप सिंपल जाली दीजिएगा, ठीक है। फिर से आ गए हम जाली वाली जगह पे। ये हमारी जाली वाली फली है, इसके बगल में हमको एक फंदा रखना है, ये देखिए। और ये हम यहाँ पे जाली दे देंगे, इस फंदे को बना लेंगे, जाली वाला फंदा बना लेंगे, उसके बगल वाला फंदा बना लेंगे और फिर एक जाली दे देंगे। इसी तरह से हम सारी जाली दे देते हैं और रो कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे हमने चार जालियाँ दे दी हैं, इस तरह का पैटर्न आ गया है जाली वाला। तो इसी तरह से दो दो का सेट बनाते हुए हमको आर्म होल तक इसी तरह से इसको बना लेना है, ठीक है। तो चलिए इसको आर्म होल तक बना लेते हैं। देखिए आर्म होल तक हमने बना लिया है और जालियाँ इसके गिन लेते हैं एक बार।
में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, चौदह जालियाँ कंप्लीट हो गई है, ठीक है। अगर आपको ये थोड़ा सा बड़ा बनाना है आप सोलह या अठारह जालियाँ भी इसमें कर सकते हैं, ठीक है। और टोटल फंदे इसमें अब हो चुके हैं वन हंड्रेड सेवेंटी फोर, एक सौ चौहत्तर फंदे, ठीक है। एक सौ चौहत्तर फंदे यहाँ पे हो गए हैं। फ्रंट पार्ट की अगर मैं बात करूँ, फ्रंट पार्ट में हमारे कितने फंदे रहेंगे, ट्वेंटी सिक्स है, छब्बीस फंदे, ट्वेंटी सिक्स फंदे ये हमारे फ्रंट पार्ट में रहेंगे। फिर उसके बाद हम बाजू की देखें तो बाजू में हमारे यहाँ पे थर्टी नाइन फंदे हैं, ठीक है, उनचालीस, उनचालीस फंदे। बैक पार्ट में हमारे यहाँ पे फोर्टी फोर फंदे हैं और फिर हमारे बाजू में यहाँ पे थर्टी नाइन फंदे हैं, फिर फ्रंट में हमारे ट्वेंटी सिक्स फंदे हैं। तो टोटल यहाँ पे वन हंड्रेड सेवेंटी टू फंदे हो, सॉरी वन हंड्रेड सेवेंटी फोर फंदे हो गए हैं, ठीक है। अब इन फंदों को क्या करना है हमने, देखिए जो ये फ्रंट पार्ट के हमारे ट्वेंटी सिक्स से छब्बीस फंदे हैं, इनको हमें नहीं बनाना है। अब अब हम पहले बाजू बना लेंगे। अब आपको इसमें जो पैटर्न दिया है इसकी वीडियो पार्ट वन में मिल जाएगी, ठीक है। आज हम पार्ट टू बना रहे हैं तो पार्ट टू में हम इसमें गले से लेकर के आर्म होल तक ही बताएंगे। इसके बाद पार्ट थ्री में आपको आगे को देखने मिलेगा कि बाजू हमने कैसे बनाई है और दूसरी बाजू कैसे बनाई है, फिर फ्रंट और बैक वाले पार्टों को कैसे हमने जोड़ा है। वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है, इस वजह से काफ़ी शिकायतें आती हैं कि आपकी वीडियो बहुत लंबी होती है, तो आप पार्ट में दीजिए। तो फर्स्ट पार्ट में मैंने इसका पैटर्न दिया हुआ है, सेकंड पार्ट आज आप देख रहे हैं जिसमें हमने गले से लेके आर्म होल तक बनाया है। थर्ड पार्ट में आप इससे आगे को देखेंगे पूरी स्वेटर, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करेंगे, मिलेंगे आपको इसके पार्ट नंबर थ्री के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।